नमस्कार दोस्तों, NCERT और RBSE का संपूर्ण निचोड़ हम देख रहे थे और उसके अंदर हम देख रहे थे कक्षा 6 से लेकर कक्षा 10 तक का जो टॉपिक है वो उसके अकॉर्डिंग प्रश्न उत्तर दोस्तों। कक्षा 6 और कक्षा 7 के भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्न हमने देख लिए थे और आज हमारे रहने वाले हैं कक्षा 8। कक्षा 8 में भूगोल के महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास आपके लिए ये रहेगी। कक्षा 6 और 7 की दोनों क्लासें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी लिंक, वहां से जाकर आप अटेंड कर सकते हैं। मित्रों, NCERT और RBSE क्यों लेकर आ रहे हैं हम? बहुत कम जगह ये क्लासें आपको ये मान के चलो मिलेगी ही नहीं कहीं पर, क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम के अंदर चाहे आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की राजस्थान में तैयारी कर रहे हैं तो क्वेश्चन यहीं से आपको देखने को मिलने वाले हैं दोस्तों। सबसे पहले एक बार सभी साथी है वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो साथी ये नोट्स है इनकी पीडीएफ है वो प्राप्त करना चाहते हैं तो कक्षा 6 से 10 तक का जैसे इतिहास कंप्लीट होता है वैसे ही राजस्थान अध्ययन के नाम से हमारी जो ऐप है Kuchaman Online Classes ऐप के स्टोर के अंदर राजस्थान अध्ययन के नाम से हमने जो फोल्डर बना रखा है उसी के अंदर इनके भी हम क्वेश्चन आंसर है वो दे देंगे दोस्तों। पहला क्वेश्चन 300 क्वेश्चन आज देखेंगे, जिनमें आज हम एक सौ इक्यावन ही देख पाएंगे या 150 क्वेश्चन ही। भाग टू के अंदर हम एक सौ इक्यावन से 300 तक की कंप्लीट करेंगे। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, निम्न में से किस देश की सीमा भारत से नहीं मिलती है? ईरान से दोस्तों। ये इसी प्रकार सुपरफास्ट तरीका रहेगा क्योंकि क्वेश्चन सिंपल है, एट्थ क्लास की बात कर रहे हैं और हम तैयारी कंपटीशन की कर रहे हैं, तो क्वेश्चन उत्तर क्वेश्चन उत्तर सीधा चलेगा। अगला क्वेश्चन दो नंबर क्वेश्चन है, जनसंख्या की दृष्टि से विश्व का दूसरा बड़ा देश कौन सा है? भारत है दोस्तों। पहला एक नंबर पे चीन आएगा। अगला क्वेश्चन, सन 2014 में आंध्र प्रदेश का विभाजन कर उनतीसवां राज्य कौन सा बनाया गया? कौन सा बनाया गया था? 2014 में आंध्र प्रदेश का विभाजन किया गया और उनतीसवां राज्य बनाया गया। अभी वर्तमान में आपका जो है जम्मू कश्मीर है उसको राज्य का दर्जा हट गया है, तो अब अट्ठाईसवां ही रहा है वो, लेकिन उस समय उनतीसवां था। कौन सा था दोस्तों? सिंपल सा क्वेश्चन बता दीजिए दोस्तों, किन किन का सही होता है? तेलंगाना। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चार, भारत विश्व के स्थल पर कितने प्रतिशत है? कितने प्रतिशत? दो दशमलव चार सात प्रतिशत दोस्तों। पांच नंबर है, निम्न कथनों में से सत्य कथन का चयन कीजिए। चलो करें मित्रों। पहला है, भारत का अक्षांशीय विस्तार अड़सठ सॉरी आठ डिग्री चार मिनट से सैंतीस डिग्री छह मिनट उत्तरी अक्षांशों के बीच है। भारत का देशांतरीय विस्तार अड़सठ डिग्री सात मिनट से संतानवे डिग्री पच्चीस मिनट पूर्वी देशांतर के बीच है और बयासी डिग्री पूर्वी देशांतर रेखा को भारत का मानक। ये गलत है आपका, पहला और तीसरा, दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छह, भारत की उत्तर दक्षिण की लंबाई, भारत, यह भारत है आपका उत्तर दक्षिण, यह लंबाई पूछी गई है 3214 किलोमीटर दोस्तों। सात नंबर क्वेश्चन, अरब सागर में 36 द्वीपों के समूह को क्या कहते हैं? लक्षद्वीप। क्या कहते हैं? लक्षद्वीप। क्वेश्चन नंबर आठ, भारत की पूर्व से पश्चिम की ओर, यह भारत आपका और यह पूर्व से पश्चिम पूछा है, कितनी है? कितनी है? 2933 किलोमीटर दोस्तों लंबाई। अगला क्वेश्चन, भारत के उत्तर और उत्तरी पूर्वी भाग में लगभग कितने किलोमीटर लंबी हिमालय पर्वत श्रृंखला स्थित है दोस्तों? 2500 किलोमीटर लंबी हिमालय पर्वत श्रृंखला स्थित है। क्वेश्चन नंबर दस है, दलदली मैदानों को कहा जाता है तराई। क्या कहा जाता है? तराई कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को कहा जाता है बांगर। पुरानी जलोढ़ मिट्टी को बांगर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह, नवीन जलोढ़ मिट्टी क्या कहलाती है? बांगर ही कहलाती है। नवीन जलोढ़ मिट्टी पुरानी एक ही बात है, बांगर ही कहलाती है। क्वेश्चन नंबर आ रहा है आपका तेरह, हिमालय के पर्वत पदीय क्षेत्र में कंकड़ पत्थर से निर्मित पतले मैदानों को क्या कहा जाता है? बाबर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? बाबर। क्वेश्चन नंबर चौदह, संविधान में कितनी भाषाओं को स्थान दिया गया है? कितनी भाषाओं को? बाईस भाषाओं को संविधान में स्थान दिया गया दोस्तों। अगला क्वेश्चन, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कहां पर है? बेरन द्वीप के अंदर। कहां पर है? बेरन द्वीप के अंदर। क्वेश्चन नंबर सोलह, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? सातवां स्थान है क्षेत्रफल की दृष्टि, जनसंख्या में दूसरा है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, भारत एशिया महाद्वीप की किस दिशा में स्थित है? किसमें? दक्षिण दिशा के अंदर स्थित है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, ऐसा सतत विस्तृत भूभाग जो प्राय चारों ओर से विशाल जल राशि से घिरा हुआ हो उसे क्या कहते हैं? उसको महाद्वीप कहते हैं। क्या कहते हैं? महाद्वीप। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, ऐसा भूभाग जो तीनों ओर से जल राशि से घिरा हुआ हो उसको क्या कहते हैं? प्रायद्वीप। महाद्वीप नहीं, महाद्वीप लग गया, प्रायद्वीप कहते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बीस, महाद्वीप में स्थित ऐसा प्रदेश जो भौगोलिक, सांस्कृतिक और पर्यावरणीय दृष्टि से स्वतःपूर्ण हो उसे क्या कहते हैं? उसको उपमहाद्वीप कहते हैं। क्या कहते हैं? उपमहाद्वीप। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, किरतर, सुलेमान और हिंदुकुश पर्वत श्रृंखलाएं भारत की किस दिशा में स्थित है? भारत के उत्तर पश्चिम दिशा में स्थित है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बाईस है, किन दर्रों से होते हुए विभिन्न कालों में विदेशी मानव भारतीय उपमहाद्वीप पहुंचा दोस्तों? किन दर्रों से? थालघाट व बोरघाट से होते हुए, थालघाट व बोरघाट से होते हुए। क्वेश्चन नंबर तेईस, भारत विश्व के किस गोलार्ध में? भारत विश्व के किस गोलार्ध में? उत्तरी पूर्वी गोलार्ध के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आ रहा है चौबीस, भारत में विश्व की जनसंख्या लगभग कितना प्रतिशत भाग पाया जाता है? सत्रह दशमलव पांच प्रतिशत भाग दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, भारतांक, भारतांक मानक समय कहां से लिया गया है? भारत का मानक समय, जो भारत का मानक समय है वो कहां से? नैनी इलाहाबाद से दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 26, किस तिथि को भारत में आंध्र प्रदेश का विभाजन कर 28वां राज्य तेलंगाना बनाया गया दोस्तों? किस तिथि को? 2 जून 2014 को दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 27, भारत को मुख्यतः कितने भौतिक प्रदेशों में बांटा गया है? भारत को मुख्य रूप से अगर भौतिक प्रदेशों की बात करते हैं, वैसे आपको 4 ही मिलेंगे, लेकिन यहाँ पे उत्तर हमारा NCERT बेस पर 6 रहेगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 28, हिमालय का क्या अर्थ है? हिमालय बर्फ का घर। हिमालय का क्या अर्थ है? बर्फ का घर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 29, भारत के अधिकांश भूभाग पर किन पवनों से वर्षा होती है? किन से दोस्तों? मानसूनी पवनों से वर्षा होती है। क्वेश्चन नंबर 30, बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के जनक कहलाते हैं। बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना के जनक कौन है दोस्तों? यह बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट भी रहेगा। अब यहाँ पे देखिए ऑप्शन है जो ऊपर नीचे हो गए हैं दोस्तों, कुछ ऑप्शनों में मिस्टेक है। यहाँ पे बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजनाओं के जनक कहलाते हैं, क्वेश्चन ये दिया गया है, ऑप्शन कुछ अलग दिया गया है, मतलब कुछ टाइपिंग मिस्टेक यहाँ पर हुई है दोस्तों। तो इस क्वेश्चन को हम यहाँ से हटाते हैं, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं दोस्तों, क्योंकि टाइपिंग देखिए बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना जनक पूछे और यहाँ पर ये दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन, वैसे मित्रों एक बात बताऊं मैं आपको, ये क्वेश्चन सीधा पूछा जाए ना तो इसका उत्तर आपको पर्वतीय प्रदेश कर देना है। अगला क्वेश्चन, भारत का सर्वाधिक उपजाऊ भूभाग, भारत का सर्वाधिक उपजाऊ भूभाग है वो है गंगा का मैदान। क्वेश्चन नंबर 32, दक्षिण के प्रायद्वीपीय पठार की आकृति कैसी है? दक्षिण का जो प्रायद्वीपीय पठार है उसकी आकृति है त्रिभुजाकार, इस प्रकार से है ना, तो ये देखिए ये त्रिभुज बन गया। क्वेश्चन नंबर 33, भारत की अधिकांश खनिज संपदा किस पठार में पाई जाती है? किसमें दोस्तों? दक्षिण का प्रायद्वीपीय पठार, दक्षिण का जो प्रायद्वीपीय पठार है उसके अंदर। क्वेश्चन नंबर 34, विश्व की सबसे पुरानी अरावली पर्वतमाला किस पठार का हिस्सा है? किसका है? दक्षिण का प्रायद्वीपीय पठार है उसका हिस्सा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 35, कौन सा भौतिक प्रदेश भारत का सबसे बड़ा, सबसे प्राचीन व सबसे कठोर भौतिक प्रदेश है? कौन सा है? प्रायद्वीपीय पठार, दक्षिण का प्रायद्वीपीय पठार ही है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 36 है, बंगाल की खाड़ी में कितने द्वीप है? बंगाल की खाड़ी में कितने? दो सौ सैंतालीस द्वीप। कितने? दो सौ सैंतालीस द्वीप है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 37, अरब सागर में स्थित कुल द्वीपों की संख्या कितनी है? 36 लक्षद्वीप दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे दक्षिणी द्वीप इंदिरा पॉइंट किस द्वीप, किस द्वीप में स्थित है? इंदिरा पॉइंट कौन से द्वीप में? निकोबार के अंदर। कहां पर है? निकोबार के अंदर। क्वेश्चन नंबर 39, लक्षद्वीप का अर्थ क्या है? लक्षद्वीप में नहीं 1 लाख द्वीप, लक्षद्वीप मतलब 1 लाख द्वीप दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 40, ऐसे समुदाय जो दुर्गम इलाकों में रहते हैं उनको क्या कहते हैं? उनको जनजाति कहते हैं दोस्तों, दुर्गम स्थानों पर रहने वाली जनजाति। क्वेश्चन नंबर 41, राजस्थान को कितने भौतिक प्रदेशों में विभाजित किया जाता है? 4 भौतिक प्रदेशों के अंदर दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में माउंट आबू के सबसे ठंडा रहने का प्रमुख कारण क्या कारण है? अधिक ऊंचाई दोस्तों, माउंट आबू की अधिक ऊंचाई। क्वेश्चन नंबर तैंतालीस, राजस्थान भारत की किस दिशा में, राजस्थान भारत के किस दिशा में स्थित है? उत्तर पश्चिम दिशा के अंदर स्थित है। यह आपका भारत मान के चलो तो राजस्थान यहाँ पर है। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, वर्तमान में राजस्थान में जिलों की संख्या तैंतीस, वर्तमान में राजस्थान में जिलों की संख्या तैंतीस है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, राजस्थान में स्वतंत्रता से पूर्व कितनी रियासतें, ठिकाने व केंद्र शासित प्रदेश थे? उन्नीस तो रियासतें थी, तीन ठिकाने थे और एक केंद्र शासित प्रदेश था। चार नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम की दृष्टि से। अगला क्वेश्चन, राजस्थान का एकीकरण कब प्रारंभ हुआ, कब संपूर्ण हुआ? एकीकरण प्रारंभ कब हुआ था? 1948 में, संपूर्ण हुआ था 1956 के अंदर। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, थार का मरुस्थल राजस्थान में कितने जिलों में विस्तृत है? कितने जिलों में? लगभग 12 जिलों के अंदर थार का मरुस्थल है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, थार का मरुस्थल राजस्थान के क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत भाग पर है? इकसठ प्रतिशत भाग पर थार का मरुस्थल फैला हुआ है राजस्थान के। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य का राज्य पुष्प, राज्य पुष्प क्या है मित्रों? रोहिड़ा। क्या है? रोहिड़ा है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पचास है, थार के मरुस्थल में राजस्थान की कितने प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, इकसठ प्रतिशत, ये तो है भाग, इस पर यह जनसंख्या, ये जन है जो निवास करती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इक्यावन, राजस्थान राज्य का राज्य वृक्ष क्या है? खेजड़ी है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बावन की ओर हम बढ़ते हैं, अरावली पर्वतमाला राजस्थान के क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर विस्तृत है? अरावली पर्वतमाला की बात करें तो नौ प्रतिशत भाग पर विस्तृत है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तिरपन, अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई, अरावली पर्वतमाला की कुल लंबाई पाँच छह सौ बानवे किलोमीटर, पाँच सौ पचास किलोमीटर राजस्थान के अंदर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौपन है, अरावली पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है वो है गुरु शिखर दोस्तों। सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुरु शिखर, एक हजार सात सौ बाईस मीटर इसकी क्या है? ऊंचाई है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, पूर्वी मैदानी प्रदेश राजस्थान के क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है? तेईस प्रतिशत भाग पर दोस्तों। अगला क्वेश्चन, चंबल के बीड़, चंबल के बीड़ या अंग या उत्खात भूमि प्रदेश राजस्थान के किस भौतिक प्रदेश के अंतर्गत आती है? किसमें आती है ये? पूर्वी मैदानी प्रदेशों के अंतर्गत दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सत्तावन, पूर्वी मैदानी प्रदेश में राज्य की लगभग कितने प्रतिशत जनसंख्या निवास करती है? सर्वाधिक क्षेत्र की दृष्टि से देखिए तो उनचालीस प्रतिशत, तेईस प्रतिशत भाग पर उनचालीस प्रतिशत जनसंख्या पूर्वी मैदानों में निवास करती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, हाड़ौती प्रदेश राजस्थान के कितने प्रतिशत भाग पर फैला हुआ है? सात प्रतिशत भाग पर। कितने प्रतिशत? सात प्रतिशत भाग पर। क्वेश्चन 59, राजस्थान के दक्षिण में बांसवाड़ा और दक्षिण पूर्व के झालावाड़ जिले में कौन से प्रकार की जलवायु पाई जाती है? कैसी? अति आर्द्र जलवायु।
तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। सबसे आदर जिला जलवायु झालावाड़ है ना यहाँ पे। अगला क्वेश्चन, राजस्थान में सर्वाधिक वर्षा किस जिले में होती है? किसमें होती है? झालावाड़ के अंदर दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चलिए इकसठ में, राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा कितनी है? लगभग सत्तावन दशमलव पाँच एक सेंटीमीटर राजस्थान की औसत वार्षिक वर्षा है। क्वेश्चन नंबर बासठ है, राजस्थान में सबसे अधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान वो है माउंट आबू दोस्तों। कौन सा है? माउंट आबू है। क्वेश्चन नंबर तिरसठ, भारत में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा मुख्यतः किस चक्रवात से होती है? किससे होती है? पश्चिमी विक्षोभ से होती है, माउट जिसको हम कहते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौसठ, कितने सेंटीमीटर समवर्षा रेखा राजस्थान को दो भागों में विभाजित करती है? लगभग 50 सेंटीमीटर जो समवर्षा रेखा है वो राजस्थान को दो भागों के अंदर बांटती है। जो हमारा ये अरावली पर्वतमाला ना, इसके सारे सारे चलती है ये यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर पैंसठ, निम्न में से कौन सा राजस्थान के भौतिक भाग के अंतर्गत नहीं आता है? कौन सा? थार का मरुस्थल आता है, अरावली पर्वत आता है, दक्षिणी पूर्वी पठार, प्रायद्वीपीय पठार, ये नहीं आता है दोस्तों। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर छियासठ, किस मरुस्थल को सबसे धनी मरुस्थल कहा जाता है? सबसे धनी मरुस्थल कहलाता है थार का मरुस्थल दोस्तों। क्वेश्चन नंबर सड़सठ है, बाड़मेर, जैसलमेर, बीकानेर में स्थित मरुस्थल को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? भारतीय महामरुस्थल कहा जाता है, भारतीय महामरुस्थल इसको कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अड़सठ, मरुस्थलीय भाग में पाए जाने वाले रेत के टीले जो हवा के साथ अपना स्थान बदल लेते हैं वो धोरे, ये थोरे नहीं है धोरे होगा यहाँ पे, धोरे, धोरे या बालू का स्तूप कहलाते हैं। तीन नंबर एक व दो सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, मरुस्थलीय प्रदेशों में जल संकट को दूर करने के लिए किस नदी से इंदिरा गांधी नहर निकाली गई है? सतलज नदी से इंदिरा गांधी नहर है जो निकाली गई है। क्वेश्चन नंबर सत्तर, अरावली पर्वतमाला दक्षिण में कहां से प्रारंभ होती है? अरावली पर्वतमाला दक्षिण में खेड़ बर्मा गुजरात से, खेड़ बर्मा गुजरात से प्रारंभ होती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इकहत्तर, अरावली पर्वतमाला उत्तर में कहां तक है? दिल्ली तक। कहां तक है? दिल्ली तक विस्तृत है। क्वेश्चन नंबर बहत्तर, राजस्थान की जीवन रेखा किसे कहते हैं? किसे? अरावली को। राजस्थान की जीवन रेखा अरावली पर्वतमाला, तभी यहां पर बारिश होती है दोस्तों, ये मान के चलो। अगला क्वेश्चन, गुरुशिखर पर्वत चोटी किस जिले में स्थित है? सिरोही के अंदर। कहां पर है? सिरोही के अंदर स्थित है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, चंबल नदी के आसपास का क्षेत्र जो नाली अपरदन के कारण अत्यधिक उबड़ खाबड़ हो गया है, किस नाम से जाना जाता है? डांग, उत्खात और बीड़, तीनों नाम से। उपयुक्त सभी। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पचहत्तर है, राजस्थान का सर्वाधिक उपजाऊ है, सर्वाधिक जनघनत्व वाला क्षेत्र है वो पूर्वी मैदानी भाग है। कौन सा है? पूर्वी मैदानी भाग। अगला क्वेश्चन, छप्पन का मैदान किन जिलों के मध्य स्थित है? छप्पन का मैदान प्रतापगढ़ व बांसवाड़ा के मध्य, प्रतापगढ़ व बांसवाड़ा में छप्पन की पहाड़ियां बाड़मेर। अगला क्वेश्चन, हाड़ौती के पठार को अन्य किस नाम से जाना जाता है?
दक्षिण पूर्वी पठार के नाम से। हाड़ौती का पठार, दक्षिण पूर्वी पठार। अगला क्वेश्चन, भारत का एकमात्र प्रदेश कौन सा है जहां पांच प्रकार की जलवायु पाई जाती है? वो है राजस्थान। अलग अलग प्रकार की जलवायु यहां पर मिल जाएगी आपको। क्वेश्चन नंबर 79 है, ग्रीष्म ऋतु का समय बता दीजिए। ग्रीष्म ऋतु मार्च से लेकर जून के मध्य दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 80, राजस्थान में ग्रीष्म ऋतु में चलने वाले अत्यंत गर्म व धूल भरी पवने को क्या कहते हैं? उनको लू कहा जाता है। धूल भरी, बहुत ही गर्म, शुष्क हवाएं होती है ये। अगला क्वेश्चन, ग्रीष्म ऋतु में राजस्थान का सबसे ठंडा स्थान कौन सा रहेगा? माउंट आबू रहेगा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 82 है, राजस्थान की वर्षा ऋतु में मानसूनी पवने, मानसूनी पवनों से कितने प्रतिशत वर्षा होती है राजस्थान के अंदर? बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये। 90 से पंचानवे प्रतिशत वर्षा राजस्थान में मानसूनी वर्षा से, मानसूनी पवनों से होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन तिरासी नंबर, राजस्थान में अधिकांश वर्षा किस शाखा के मानसून से होती है? किससे? बंगाल की खाड़ी की शाखा से। क्वेश्चन नंबर 84 है, दक्षिणी राजस्थान में अधिकांश वर्षा किस मानसून? दक्षिणी राजस्थान की बात करें ना तो वहां पर अरब सागर कर देना, ऑप्शन एक सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 85, राजस्थान की सर्वाधिक वर्षा और आर्द्रता वाला जिला एवं स्थान क्रमशः कौन से हैं? सर्वाधिक वर्षा और सर्वाधिक आर्द्रता वाला जिला, सर्वाधिक वर्षा कहां पर होती है? सर्वाधिक आर्द्रता, सर्वाधिक वर्षा, सर्वाधिक वर्षा और आर्द्रता वाला जिला पूछा, जिला में झालावाड़ आएगा आपका। और स्थान की बात करें तो माउंट आबू, स्थान में माउंट आबू आएगा। तो देखिए झालावाड़ माउंट आबू, 3 नंबर ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन 86 नंबर, हिमालय की ओर से आने वाली ठंडी पवनें क्या कहलाती है? शीत लहर। क्या कहलाती है? शीत लहर कहलाती है। क्वेश्चन नंबर 87, भारत में शीत ऋतु में होने वाली वर्षा को क्या कहा जाता है? माउट, माउट भी कहते हैं, पश्चिमी विक्षोभ भी कहते हैं। तो ऑप्शन 3, 1 व 2 दोनों सही रहेगा। पश्चिमी विक्षोभ से होती है तो पश्चिमी विक्षोभ कहा जाता है इसको। क्वेश्चन नंबर 88 है, शीत ऋतु में होने वाली वर्षा जो कि गेहूं की फसल के लिए सर्वाधिक लाभप्रद है वो किस नाम से जानी जाती है? वो गोल्डन ड्रोन, सुनहरी वर्षा, माउट, उपयुक्त सभी नामों से, विशेषकर राजस्थान में माउट कहते हैं इसको राजस्थानी भाषा में। अगला क्वेश्चन, बनास व बेड़च किस नदी की सहायक नदियां हैं? बनास व बेड़च, बनास व बेड़च है चंबल की सहायक। किसकी है? चंबल की सहायक है। क्वेश्चन नंबर, सोम कमला अंबा परियोजना कहां पर स्थित है? सोम कमला अंबा डूंगरपुर में। कहां पर है? डूंगरपुर के अंदर। क्वेश्चन नंबर 91, किस मुख्य नदी तथा उसकी सहायक नदियों द्वारा निर्मित जल प्रवाह की विशेष व्यवस्था को क्या कहते हैं? किसी मुख्य नदी और उसकी सहायक नदियां हैं, उनके द्वारा निर्मित जल व्यवस्था की जो व्यवस्था है उसको क्या कहा जाता है? अफवाह तंत्र या प्रवाह प्रणाली। 3 नंबर ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी नदी चंबल की सहायक नहीं है? इनमें से चंबल की सहायक बनास है, कोठारी है, बाणगंगा नहीं है। 3 नंबर ऑप्शन, और काली सिंध भी है।
अगला क्वेश्चन, राजस्थान की औद्योगिक नगरी किसे कहते हैं? कोटा को औद्योगिक नगरी कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर चौरानवे, जनापाव की पहाड़ियों से निकलने वाली नदी कौन सी नदी निकलती है? चंबल नदी निकलती है मध्य प्रदेश जनापाव की पहाड़ियों से। क्वेश्चन नंबर पंचानवे, पूर्णतः राजस्थान में बहने वाली सबसे लंबी नदी कौन सी नदी है? बनास नदी, सिर्फ सिर्फ राजस्थान में बहने वाली नदी में। अगला क्वेश्चन, राजसमंद जिले में खमनोर की पहाड़ियों से निकलने वाली नदी, राजसमंद जिले में खमनोर की पहाड़ियों से बनास नदी निकलती है। कौन सी निकलती है? बनास नदी दोस्तों। अगला क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर संतानवे, लूनी की सहायक नदी नहीं है इनमें से कौन सी है जो लूनी की सहायक नहीं है? जोजड़ी है, ये बांडी है, बादी नहीं है, बांडी, माही नहीं है और जवाई भी है। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन 98, बिंगोद भीलवाड़ा के पास त्रिवेणी संगम में कौन सी नदी शामिल नहीं है? त्रिवेणी संगम बिंगोद भीलवाड़ा में है, उसके अंदर बनास है, मेनाल है, बेड़च है, ये तीनों है, कोठारी नहीं है। ऑप्शन तीन यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन 99, लूनी नदी कौन सी जिले में नहीं बहती? देखिए नागौर में बहती है, पाली में बहती है, जालोर में बहती है, सिरोही में नहीं बहती। ऑप्शन चार यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सौ देखिए, माही बजाज सागर बांध किस जिले में? माही बजाज सागर बांध बांसवाड़ा के अंदर है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 101, जयपुर स्थित बेराट की पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? बेराट की पहाड़ी से बाण गंगा नदी निकलती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 102, आधुनिक भारत के मंदिर पंडित जवाहरलाल नेहरू ने किसे कहा? किसे कहा? नदी घाटी परियोजनाओं को कहा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तीन है, चंबल परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? किनकी है? राजस्थान और मध्य प्रदेश की संयुक्त परियोजना चंबल परियोजना दोस्तों। चार बांध बनाए गए हैं इसके अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्न में से कौन सा बांध राजस्थान में नहीं है? जवाहर सागर है, कोटा मैदान, गांधी सागर, ये मैदान कहां से आ गया? कोटा बैराज होना चाहिए था यहाँ पे। राणा प्रताप सागर, कुछ तो मिस्टेक है मित्रों यहाँ पे। देखिए यहाँ पे देखिए जवाहर सागर तो आपको दिया है, कोटा मैदान, ये मैदान कैसे हो गया ये समझ में नहीं आ रहा है, कुछ से टाइपिंग मिस्टेक हुई है, तो एक बार मैं चेक कर लूँ मित्रों इसमें क्वेश्चन में क्या टाइपिंग मिस्टेक है यहाँ पे। तो कोटा मैदान बांध राजस्थान में नहीं है, जवाहर सागर है, गांधी सागर है, राणा प्रताप सागर है, कोटा मैदान, ये कर लो, ये बांध नहीं है। अगला क्वेश्चन, माही बजाज सागर परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? माही बजाज सागर की अगर हम बात करते हैं मित्रों तो ये हमारे राजस्थान और गुजरात की है, राजस्थान और गुजरात की। अगला क्वेश्चन, जाखम परियोजना कौन से जिले में स्थित है? जाखम परियोजना प्रतापगढ़ के अंदर है दोस्तों। अगला क्वेश्चन 107 नंबर है, सरदार सरोवर परियोजना किन राज्यों की संयुक्त परियोजना है? सरदार सरोवर राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश, इन तीन चार राज्यों की है ये। ऑप्शन तीन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर आठ, इंदिरा गांधी फीडर नहर की लंबाई इंदिरा गांधी फीडर नहर की पूछी है 204 किलोमीटर। कितनी है? 204 किलोमीटर है। नौ नंबर, महाराजा गंगा सिंह द्वारा गंग नहर का निर्माण कब करवाया गया था? कब? 1927 ईस्वी के अंदर। अगला क्वेश्चन, हरिके बैराज के पास की नदियों का संगम हो रहा है। हरिके बैराज के पास की नदियों का दोस्तों सतलज और व्यास का संगम होता है, सतलज और व्यास का। क्वेश्चन नंबर 11 है, इंदिरा गांधी मुख्य नहर की लंबाई, इंदिरा गांधी जो मुख्य नहर है उसकी लंबाई छह सौ उनपचास किलोमीटर, छह सौ उनपचास किलोमीटर। क्वेश्चन नंबर 12, निम्न में से कौन सी आंतरिक प्रवाह की नदी नहीं है? कौन सी नहीं है दोस्तों? पश्चिमी बनास, कांतली, रूपारेल और साबी ये आंतरिक प्रवाह की नदियां विलुप्त हो जाती है ये। अगला क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। राजस्थान में जल विभाजक का कार्य, राजस्थान में जल विभाजक का कार्य कौन? अरावली पर्वतमाला करती है। कौन? अरावली पर्वतमाला। क्वेश्चन नंबर चौदह है, महाराणा जयसिंह के द्वारा जयसमंद झील का निर्माण कब करवाया गया? अभी अभी हमने देखा था सोलह सौ सत्तासी से सोलह सौ इक्यानवे के मध्य दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 115, राजस्थान में अपवाह तंत्र को कितने भागों में बांटा गया है? तीन भागों के अंदर, बंगाल की खाड़ी, अरब सागर और आंतरिक अपवाह। क्वेश्चन नंबर 16 है, निम्न में से राजस्थान के अपवाह तंत्र का भाग प्रायद्वीपीय अपवाह तंत्र राजस्थान में नहीं है। पहला ही ऑप्शन सही हो गया। बंगाल की खाड़ी का अपवाह तंत्र, अरब सागर का अपवाह तंत्र, आंतरिक अपवाह तंत्र, ये तीनों है। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, राजस्थान की सबसे लंबी व वर्ष भर बहने वाली नदी कौन सी है? चंबल नदी है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर 118, किस नदी का जलग्रहण क्षेत्र राजस्थान में सर्वाधिक है? बनास का। किसका है? बनास का है दोस्तों। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देखिए, टोंक और सवाईमाधोपुर किस नदी के किनारे स्थित है? टोंक और सवाईमाधोपुर किस नदी के किनारे? बनास नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन नंबर बीस, अजमेर में गोविंदगढ़ के निकट किन दो धाराओं के मिलने से लूनी नदी का उद्गम होता है? सरस्वती व साबरमती। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, लूनी नदी का जल किस स्थान तक मीठा होता है उसके बाद खारा हो जाता है? बालोतरा तक मीठा होता है, बालोतरा के बाद इसका खारा हो जाता है, जो जल है वो खारा हो जाता है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बाईस, किस नदी को अर्जुन की गंगा कहा जाता है? बाण की गंग, बाण गंगा को, जो बैराट से निकलती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर तेईस, घग्गर नदी का उद्गम स्थल बता दीजिए कहां पर है? हिमालय की शिवालिक श्रेणी, हिमालय की शिवालिक श्रेणी, हिमाचल प्रदेश दोस्तों। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, घग्गर नदी हनुमानगढ़ में प्रवेश कर किस जिले में भूमिगत हो जाती है? किस जिले के अंदर? श्री गंगानगर के अंदर भूमिगत हो जाती है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, राजस्थान के आंतरिक प्रवाह की सबसे लंबी नदी, आंतरिक प्रवाह की सबसे लंबी नदियों में आती है वो आती है घग्गर नदी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, किसी मुख्य नहर का ऐसा हिस्सा जहां से पानी का कोई उपयोग नहीं किया जाता उसे क्या कहा जाता है? उसे फीडर कहा जाता है। क्या कहते हैं? फीडर कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, बीसलपुर परियोजना राजस्थान के किस जिले और किस नदी पर स्थित परियोजना है? टोंक बनास, टोंक जिले में बनास नदी के किस जिले में और किस नदी? बनास नदी पर टोंक जिले के अंदर। अगला क्वेश्चन, मानसी वाकल परियोजना स्थित है कहां पर? उदयपुर के अंदर। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर उनतीस है, एशिया की सबसे बड़ी नहर प्रणाली इंदिरा गांधी नहर को अन्य किस नाम से जाना जाता है? मरु गंगा के नाम से। मरु गंगा राजस्थान की जीवन रेखा, जीवन रेखा सिर्फ नहीं होगा इसका। अगला क्वेश्चन, जयसमंद झील का निर्माण, जयसमंद झील का निर्माण किस नदी के पानी को रोककर करवाया गया था दोस्तों? गोमती नदी के पानी को रोककर। क्वेश्चन नंबर इकतीस की ओर चलते हैं। चिकलवास नहर का निर्माण किसने करवाया? किसने करवाया था? महाराणा फतेह सिंह ने दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान की पहली नहर, राजस्थान की पहली नहर कौन सी है? गंग नहर है। ऑप्शन चार सही रहेगा। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी एक खरीफ की फसल है? चना, सरसों, गेहूं, मक्का। खरीफ की फसल है मक्का दोस्तों। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीस है, निम्न में से तिलहन फसल है कौन सी है? तिलहन की फसल मक्का, गेहूं, सरसों और बाजरा। सरसों है, तिलहन में आ जाएगी, तिलहन यानी तेल निकलता है जिनसे। क्वेश्चन नंबर एक सौ पैंतीस, विश्व के कुल क्षेत्रफल का लगभग कितने प्रतिशत भाग ऐसा है जहां कृषि होती है? कितना है दोस्तों? बहुत अच्छा क्वेश्चन आया, ग्यारह प्रतिशत भाग पर ही विश्व के क्षेत्रफल के कृषि होती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर आ रहा है आपका छत्तीस, राजस्थान के उत्तर पूर्वी मैदान के किस मिट्टी का जमाव अधिक है? उत्तर पूर्वी मैदान में किस मिट्टी का है? जलोढ़ मिट्टी का दोस्तों। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, पश्चिमी राजस्थान के थार मरुस्थल में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? रेतीली मिट्टी पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर अड़तीस है, दक्षिणी पूर्वी के हाड़ौती प्रदेश में किस मिट्टी की अधिकता है? किसकी है? काली मिट्टी की अधिकता है। क्वेश्चन नंबर उनचालीस है, नहरी क्षेत्रों में किस मिट्टी की अधिकता पाई जाती है? क्षारीय मिट्टी। नहरी क्षेत्रों में क्षारीय मिट्टी की अधिकता पाई जाती है। क्वेश्चन नंबर चालीस, अरावली पर्वतीय प्रदेश में कौन सी मृदा मिलती है? लाल लोमी मृदा। कौन सी? लाल लोमी मृदा दोस्तों। क्वेश्चन नंबर इकतालीस, कृषि को दो मुख्य प्रकारों में विभाजित किया जा सकता है। पहला जीवन निर्वाह कृषि और दूसरा वाणिज्यिक कृषि दोस्तों। जीवन निर्वाह यानी खाने योग्य और दूसरा बेचने योग्य, पैसे कमाने योग्य। अगला क्वेश्चन बयालीस नंबर है, वह कृषि जो किसान अपने परिवार के भरण पोषण के उद्देश्य से करता है उसको जीवन निर्वाह कृषि कहते हैं। जीवन निर्वाह कृषि। क्वेश्चन नंबर तियालीस, वालरा कृषि राजस्थान के किन जिलों में अधिक प्रचलित? किन में? उदयपुर, राजसमंद, उदयपुर के अंदर। ये तो वापस उदयपुर आ गया, डूंगरपुर कर लो यहाँ पे, सही हो जाएगा आपका डूंगरपुर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस में, वाणिज्य कृषि मुख्य रूप से कितने प्रकार की होती है? वाणिज्यिक कृषि तीन प्रकार की होती है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस, निम्न में से कौन सा दलहनी फसल है? दलहनी फसल सरसों, मूंगफली, सोयाबीन, ये तो तिलहन है, अरहर है आपका दलहनी दोस्तों। क्वेश्चन नंबर छियालीस है, निम्न में से कौन सी खरीफ की फसल है? चावल आपकी खरीफ की फसल है, जो सरसों, चना ये रबी की फसल है। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, जायद की फसल बता दीजिए।
बरसिम। बरसिम क्या है? जायद की फसल होती है। अगला क्वेश्चन, सरसों उत्पादन में राजस्थान का भारत में स्थान कौन सा स्थान है? प्रथम स्थान है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर उनपचास है, सेवर में स्थित राष्ट्रीय कर सर, सरसों अनुसंधान केंद्र कौन से जिले में है? भरतपुर में। किसमें है? भरतपुर के अंदर। और अंतिम क्वेश्चन है आज की क्लास का, एक सौ इक्यावन से लेकर तीन सौ तक के क्वेश्चन कल इसी टाइम आपको मिल जाएंगे। गेहूं की फसल के लिए कौन सी मिट्टी उपयुक्त होती है? जलोढ़ मिट्टी दोस्तों। कौन सी? जलोढ़ मिट्टी। तो ये हमारी जो NCERT और RBSE के बेस पर सुपरफास्ट क्लासें चल रही है, सभी क्लासें जरूर अटेंड कर ले दोस्तों। कोई भी डाउट किसी प्रकार का हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, वीडियो को लाइक शेयर और जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।